नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल सरकारी नौकरी मेकर पर। आज हम आपके लिए जीके का कुछ प्रश्न लेके आए हैं जो कि सारे एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और अगर सब्सक्राइब कर लिया तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। चलिए अपने शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न से। हमारा पहला प्रश्न है, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा, आप सभी को बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डाल्टन। चलिए हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, कौन से दो आधारभूत बल दो न्यूट्रॉन के बीच आकर्षक बल उपलब्ध करा सकते हैं? इसका सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, गुरुत्वीय और नाभिकीय। ठीक है, चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, जब दो परमाणु के बीच आबंध बनता है तो प्रणाली की ऊर्जा, प्रणाली की ऊर्जा क्या होती है? बढ़ती है, घटती है? चलिए हम इसका सही आंसर आपको बताते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, घटती है। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, कैथोड किरण होती है, कैथोड किरण होती है, तो ये ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन की स्ट्रीम होती है। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, कैथोड किरण में डैश होता है, कैथोड किरण में क्या होता है? ठीक है, तो आपको ये बताना है। तो द्रव्यमान तथा आवेश दोनों, ऑप्शन सी हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्लोरीन, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन सा तय करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, किसी तत्व के तुल्यांकित भार तथा संयोज्यता के गुणनफल किसके बराबर होता है? ठीक है, क्वेश्चन फिर से मैं पढ़ दे रहा हूं, किसी तत्व के तुल्यांकित भार तथा संयोज्यता का गुणनफल किसके बराबर होता है? आप सभी को इसका आंसर बनाना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा परमाणु भार, परमाणु भार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आणविक कक्षा का अभ्यास किसके नियंत्रित होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चुंबकीय, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चुंबकीय क्वांटम संख्या, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अपने दसवें प्रश्न की ओर चलते हैं।
हमारा दसवां प्रश्न है, किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रम सत्रह है और द्रव्यमान संख्या छत्तीस है, उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगी? आप लोग निकालिए इसे। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, द्रव्यमान संख्या किस, किसका योग्य है? द्रव्यमान संख्या किसका योग्य है? आप सभी को बताना है इसका करेक्ट आंसर। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपको ऑप्शन में बताना है कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी और न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, एक परमाणु द्रव्यमान संख्या को कैसे निर्धारित किया जाता है? एक परमाणु द्रव्यमान संख्या को कैसे निर्धारित किया जाता है? आप सभी को इसका आंसर बताना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कुल प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की संख्या को जोड़कर। कुल प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की संख्या को जोड़कर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रोटॉन की समान संख्या किंतु न्यूट्रॉन के भिन्न भिन्न संख्या वाले परमाणुओं को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा समस्थानिक। समस्थानिक इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। समान परमाणु संख्या वाले न्यूक्लियॉइड को क्या कहते हैं? समान परमाणु संख्या वाले न्यूक्लियाइड को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर भी समस्थानिक हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। परमाणु तत्व संख्या उनतीस किससे संबंधित है? परमाणु तत्व संख्या उनतीस किससे संबंधित है? डी ब्लॉक, डी ब्लॉक से संबंधित है। ऑप्शन बी हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, ये आज के टॉप पंद्रह क्वेश्चन थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर दें, कर दें हमारे चैनल को, लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। Thank you.